Hello students, today our topic is even number and odd number. आज हम Even और Odd Numbers के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम पढ़ेंगे Even नंबर के बारे में। A number which is a multiple of two is called even number. मतलब एक नंबर जो टू का मल्टीपल होता है वो क्या कहलाता है? Even नंबर कहलाता है। जैसे टू का टेबल हो गया वो क्या है? Even नंबर है। या जो नंबर टू से डिवाइड होता है, जो नंबर टू से डिवाइड होता है वो हमारा क्या कहलाता है? Even नंबर कहलाता है। जैसे two, four, six, eight, ten, twelve, ऐसे ही ये कंटिन्यू चलते रहते हैं, चलते रहेंगे। और ये क्या हमारे Even नंबर है। ओके, जो नंबर टू से डिवाइड होगा या टू का मल्टीपल होगा वो हमारा क्या होगा? Even नंबर होगा। अब हम एक और एग्जांपल देखते हैं। Write all even numbers between one hundred three to one hundred twenty. हमें वन हंड्रेड थ्री से वन हंड्रेड ट्वेंटी के बीच जितने भी Even नंबर्स आते हैं वो सभी लिखने हैं, ठीक है। तो वन हंड्रेड थ्री क्या है हमारा? Odd Number है, तो वन हंड्रेड फोर क्या होगा हमारा? Even नंबर होगा। फिर वन हंड्रेड फाइव हमारा ऑड है, वन हंड्रेड सिक्स Even हो गया। फिर वन हंड्रेड एट, फिर वन हंड्रेड टेन, फिर वन हंड्रेड ट्वेल्व, फिर वन हंड्रेड फोर्टीन, फिर वन हंड्रेड सिक्सटीन, फिर वन हंड्रेड एटीन और लास्ट क्या हुआ हमारा? वन हंड्रेड ट्वेंटी। तो वन हंड्रेड थ्री से वन हंड्रेड ट्वेंटी के बीच हमारे कौन से Even नंबर हुए? ये सब हमारे Even नंबर हैं जो टू से हमारे डिवाइड होंगे और टू के मल्टीपल्स होंगे, ठीक है। अब है हमारा Odd Number. Odd Number हमारा क्या होता है? The number which is not multiple of two is called odd number. मतलब जो टू का मल्टीपल नहीं होता है वो हमारा Odd Number कहलाता है, या जो टू से डिवाइड नहीं होगा वो हमारा क्या कहलाएगा? Odd Number कहलाएगा। अब देखिए क्या है Odd Number, क्या होते हैं? One, three, five, seven, nine, eleven. ये क्या है? टू के मल्टीपल भी नहीं है और ना ही टू से डिवाइड हो रहे हैं। अब हम एक और एग्जांपल देखते हैं। Write all odd number between three hundred fifty one to three hundred sixty eight. अब हमें थ्री हंड्रेड फिफ्टी वन से थ्री हंड्रेड सिक्सटी एट के बीच में जितने भी Odd Number आते हैं वो लिखने हैं, ठीक है। तो थ्री हंड्रेड फिफ्टी वन क्या है हमारा? Odd Number है। थ्री हंड्रेड फिफ्टी वन क्या हुआ हमारा? Odd Number है। फिर थ्री हंड्रेड फिफ्टी टू Even हो गया, three hundred, three hundred fifty three, फिर थ्री हंड्रेड फिफ्टी फाइव, फिर थ्री हंड्रेड फिफ्टी सेवन, फिर थ्री हंड्रेड फिफ्टी नाइन, ठीक है। इसी तरह से हमें सिक्सटी एट तक निकालने हैं, तो three hundred sixty one, three hundred sixty three, Three hundred sixty five, three hundred sixty seven. ये हमारे थ्री फिफ्टी वन से थ्री सिक्सटी एट के बीच में जितने भी Odd Number आते हैं ये हमारे निकल गए हैं। अब आप समझ गए होंगे कि even number KISE khte h और Odd Number KISE khte h. Even number वो होते हैं जो नंबर टू से मल्टीपल, टू के मल्टीपल होते हैं या टू से डिवाइड होते हैं, वो हमारे क्या कहलाते हैं, even number कहलाते हैं। और Odd Number कौन से होते हैं, जो नंबर टू से टू के मल्टीपल नहीं होते हैं और ना ही वो टू से डिवाइड होते हैं, वो हमारे Odd Number कहलाते हैं। यही हमारा Even और Odd Number का चैप्टर ख़त्म होता है। Thank you.